एंड ओप्रेशन और एंड गेट एंड ओप्रेशन को समझने के लिए हम दो इंपूट स्विचिस की मिसाल लेते हैं स्विच A और स्विच B इन दोनों स्विचिस की चार मुम्किना सूर्थे होंगी पहली हालत में स्विच A खुला है, स्विच B भी खुला है दूसरी हालत में स्विच A खुला है, जाकि स्विच B भी बंद है चूती हालत में स्विच A और स्विच B दोनों खुले हैं हम इन दोनों स्विचिस को सर्किट को इस्तमार करते हुए सर्किट बना लेंगे पहली हालत में स्विच A और स्विच B दोनों खुले हैं इस सुर्किट से कराण नहीं बुज़ेगा जानी के पहली हालत में स्विच A और स्विच B दोनों खुले हैं एक्स यानी आउटपुट की रकम जीरो होगी यानी बल प्रोशन नहीं होगा दुसरी हालत में स्विच A खुला है जाबकि स्विच B बन है इस सुरत में भी बल प्रोशन नहीं होगा यानी आउटपुट की कीमत जीरो होगी इसी तरह तीसी सुरत में स्विच A बंद और स्विच B खुला है इस सुरत में भी X की किमत 0 होगी चोती सुरत में स्विच A बंद है और स्विच B भी बंद है इस सुरत में आउटपुट की किमत 1 होगी यानि बाल प्रोशन होगा ऐसे ही सुरत वाला operation को end operation कहते हैं यानि अगर किसी output की कीमत 1 हो और इसके input की कीमत भी 1 हो तो इसको end operation कहते हैं इसको x equal है a.b से जाहिर करते हैं और इसको इस तरीके से पढ़ते हैं x equal है a and b ये धीगई टेबल किस टेबल को truth टेबल कहते हैं हम 0 और 1 को मुख्लिप potential से जाहिर के जाता है आम तोर पर 0 को 0 potential से जाहिर के जाता है कि अगने हम जाता है एक तीन वेलिट से पर डिसको टाच करना दो जब लिए इसको ते जाता है जाता है ते आनके तीन मिटरस और पर डिसको टाच करना दो हुगी है इसको एक्स इक्वल है ए डॉट बी से जाहिर की जाता है और इसको पढ़ते है एक्स इक्वल है ए डॉट बी यह दीगी टेबल इसको टूट टेबल कहते हैं फिसिक्स में जीरो को मुख्लिफ कीमतों को मुख्लिफ पोटेंशल से जाहिर किया जाता है जीरो को सिफर या ग्राउंड पोटेंशल से वन को फाइल पोटेंशल से जाहिर किया जाता है फिर ऐसे सर्किट बिराए जाते हैं ज मुक्तिरिफ operations जो किये जाते हैं, उनके लिए जो circuit इस्तुमार के जाते हैं, उनको logic circuits कहते हैं. end gate, end operation की तक्मिल करने वाले circuit को end gate कहते हैं, और इसको इस सुर्थ में जाहिर किया जाता है. इसमें output एक होता है, और input दो होते हैं.